सब्सक्राइब कीजिए law updates यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करें न्यू लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बिना तलाक दूसरी शादी करने पर कितनी सजा मिलती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो। यदि एक विवाहित व्यक्ति अपने पति या पत्नी के जीवन काल में बिना तलाक लिए दूसरी शादी करता है तो वह भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ चौरानवे के अंतर्गत दोषी ठहराया जाएगा और इसी धारा के अंतर्गत उसे सजा भी होगी। क्या है धारा चार सौ चौरानवे? पति या पत्नी के जीवन काल के दौरान फिर से शादी करना, जो कोई भी पति या पत्नी के जीवित होते हुए भी कोई ऐसी स्थिति में विवाह करेगा जिसमें पति या पत्नी के जीवन काल में विवाह अमान्य होता है, तो उसे किसी एक अवधि के लिए कारावास की सजा, जिसे सात वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, और साथ ही उसे आर्थिक दंड से भी दंडित किया जाएगा। अन्य जरूरी बातें। पॉइंट नंबर वन, किसी स्त्री को विवाह के लिए विवश करना, अपवित्र करना या उत्प्रेरित करना आदि, ऐसा कुछ करने पर उस व्यक्ति को सात वर्ष तक की सजा तथा आर्थिक दंड देना भी होगा। दोस्तों, यह एक जमानती गैर संगीन अपराध और प्रथम श्रेणी के मजिस्ट्रेट द्वारा विचारणीय होता है। पॉइंट नंबर टू, यदि कोई व्यक्ति जिसकी शादी हो चुकी है और अपने साथी के साथ ना रहकर किसी अन्य व्यक्ति के साथ विवाह करता है तो सर्वप्रथम यह विवाह कानून की नज़रों में नहीं माना जाता है, क्योंकि कानून की नज़रों में तो वह व्यक्ति पहले से ही शादीशुदा है और ऐसा व्यक्ति चाहे वह स्त्री हो या पुरुष, वह भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे के तहत एक गंभीर अपराध करता है। पॉइंट नंबर थ्री, इन सभी के साथ यदि आपका कोई स्त्री धन आपके पति या उसके किसी रिश्तेदार के पास हो और वह आपको अब वापस नहीं लौटा रहा है तो धारा 406 अमानत में खयानत का आरोप भी जोड़ सकते हैं। दूसरी शादी कब मान्य है? पॉइंट नंबर वन, जब किसी क्षेत्राधिकार न्यायालय ने ऐसे मामले से संबंधित किसी विवाह जोड़े के विवाह को अपने ऑर्डर द्वारा रद्द किया हो। पॉइंट नंबर टू, जहां ऐसे किसी मामले में पति या पत्नी में से कोई एक सात साल की अवधि के निरंतर अनुपस्थित रहता है और दूसरे नए विवाह का अनुबंध कर लेता है। पॉइंट नंबर थ्री, जहां पति या पत्नी में से किसी एक की सात साल की अवधि में जिंदा होने की कोई जानकारी ना मिली हो। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो फिर वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। और हाँ, ऐसे ही लॉ की जानकारी के लिए हमारा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।